नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वाकत है हमारे चैनल भक्ती ज्यान में आज सुनते हैं पुन्यदाई रमा एकादशी की कहानी धर्मराज यूधिश्टर ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कार्तिक कृष्ण पक्ष की एकादशी का क्या नाम है और इसको करने की क्या विधी है और इसके करने से क्या फल मिलता है आप मुझे विस्तार पूर्वक बताईए भगवान श्री कृष्ण ने कहा कार्तिक कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम रमा है यह बड़े बड़े पापों का नाश करने वाली है इसका महातम मैं तुमसे कहता हूँ ध्यान पूर्वक सुनों प्राचीन काल में मुझुकुंद नाम का एक राजा था उसकी इंद्र के साथ मित्रता थी साथी यम, कुबेर, वरुन और विभीशन भी उसके मित्र थे यह राजा बहुत ही धर्मात्मा, विश्नुभक्त और न्याय प्रिये था और इस राजा की ए चंद्रभागा था और उस कन्या का विवहा चंद्र से इनके पुत्र शोभन के साथ हुआ, और फिर एक दिन शोभन अपनी सुस्राल आया, और उन्ही दिनों पुन्यदाई रमा एकादशी भी आने वाली थी, जब व्रत का दिन समीप आ गया, तो चंद्रभागा के मन में विचार उत्पन हुआ, कि मेरे पती अत्यांत दुर्बल है, और उसके पिता राजा मुझुकुंद ने धोल बजवा कर सारे राजे में घोशना करवा दी थी, कि एकादशी को भोजन नहीं करना चाहिए, धोल की घोशना सुनते ही, शोभन को अत्यांत चिनता हुई, और उ ऐसा उपाई बताओ, कि जससे मेरे प्राण बज जाएं, नहीं तो भूका रहने से तो मेरे प्राण ही चले जाएंगे। चंद्रभागा कहने लगी, हे स्वामी, मेरे पिता के राज में एकादशी के दिन कोई भी भोजन नहीं करता। यहां तक की हाथी, खोड़ा, उट, पिल्ली, गाए, ये सब भी अनजल ग्रहन नहीं करते। तो फिर मनुष्य का तो क्या ही कहना। यदि आप भोजन करना चाते हैं, तो किसी दूसरे स्थान पर चले जाएं। क्यूंकि यदि आप यहीं रहेंगे, तो आपको अवश्य ही ये व्रत करना पड़ेगा। ऐसा और शोभन कहने लगा, फिर तो मैं अवश्य ही इस व्रत को करूंगा। और जो भाग्य में होगा वो देखा जाएगा। और इस प्रकार का विचार करके शोभन ने व्रत रख लिया। और उस दिन वो भूख प्यास से अत्यांत पीड़ित होने लगा। जब सूर्य नाराय जाग्रण अस्त हो गए और रात्री को जाग्रण करने का समय आ गया। वो समय जो सभी वैश्नवों को अत्यांत खुशी देने वाला था। परन्तु शोभन को वो समय बहुत ही दुखताई हुआ। क्यूंकि उससे जाग्रण नहीं हो रहा था। उससे तो भूख बरदाश ही नहीं हो रही थी। प्रातकाल होते ही शोभन के प्राण निकल गए। उसकी मृत्यू होने के बाद राजा ने सुगंदित लकडियों से उसका दाह संसकार कराया। लेकिन चंद्रभागा ने अपने पिता की आग्या से अपने शरीर को दग्ध नहीं किया। और शोभन की अंतिये इश्टी क्रिया के बाद भी अपने पिता के घर में ही रहने लगी। रमा एकादशी के प्रभाव से शोभन को मंद्राचल परवत पर धन धान्ने से योक्त और शत्रूं से रहित एक सुन्दर देवपुर प्राप्त हुआ। वह भवन बहुत ही सुन्दर रत्नों वैदुर्य मनी जटित स्वन के खंबो से निर्मित था। अनेक प्रकार के स्वटिक मनियों से उस भवन की बहुमूले शोभा बढ़ रही थी। वहां बहुमूले वस्त्राभूशनों से योक्त चवर विभूशित गंधर्व और अपसराएं भी थी। वहां सिंगासन पर आरुड ऐसा शोभाय मान होता था। मानों दूसरा इंद्र विराज मान हो। एक समय मुचुकुंद नगर में रहने वाला एक सोम शर्मा नामक ब्रहमन तीर्थ करता हुआ। गूमता फिरता उधर जा निकला। और उसने शोभन को पहचान लिया। कि ये तो राजा का जमा शोभन है। और ये सोचकर वो उसके पास कया। शोभन ने भी उसे पहचान लिया। और अपने आसन से उठकर वो उसके पास आया। और उसे प्रणाम करके कुशल होने का प्रश्न किया। ब्रहमन ने कहा कि राजा मुचुकुंद और आपकी पत्नी कुशल है। परंतु हे राजन हमें आश्चर्य हो रहा है आप अपना वृतांत हमें बताईए कि जो सुन्दर नगर कभी किसी ने नहीं देखा ना ही सुना वो आपको कैसे प्राप्त हुआ तब शोभन ने कहा कार्तिक कृष्ण पक्ष की रमा एकादशी का व्रत करने से मुझे यह नगर प्राप्त हुआ है परन्तु यह अस्थिर है यह स्थिर हो जाएगा ऐसा कोई उपाई कीजिए ब्रामण ने कहा हे राजन यह स्थिर क्यों नहीं है और यह कैसे स्थिर होगा आप मुझे बताईए मैं इसके लिए उपाई अवर्ष्य करूंगा शोभन ने कहा मैंने इस व्रत को आप मुझुकुंद की कन्या चंद्रभागा को यह सब बता दे तो यह स्थिर हो जाएगा ऐसा सुनकर उश्रेष्ट ब्रामण ने अपने नगर में लोटकर चंद्रभागा को सारा वृतांत कह सुनाया ब्रामण के वचन सुनकर चंद्रभागा बड़ी प्रसन हुई और ब ब्रामण ये सब बातें आपने प्रत्यक्ष देखी हैं या स्वपन बता रहे हैं ब्रामण कहने लगा हे पुत्री मैंने तुम्हारे पती को प्रत्यक्ष देखा है साथ ही किसी से विजय ना हो ऐसे देवताओं के नगर के समान उनका नगर भी देखा है और उन्होंने कहा ह कि ये नगर स्थिर नहीं है जिस प्रकार वह स्थिर रह सके उसका उपाय करना चाहिए चंद्रभागा ने कहा हे ब्रामन तुम मुझे भी वहां ले चलो मुझे अपने पतिदेव के दर्शन की लालसा हो रही है मैं अपने किये पुन्य से उस नगर को स्थिर बना दूँगी आप कोई ऐसा कार्य करिये जिससे उनका और हमारा सयोग हो सके क्यूंकि वियोगी को मिला देना महान पुन्य है सोम शर्मा यह बात सुनकर चंद्रभागा को लेकर मंद्राचल परवत के समीप वामदेव रिशी की आश्रम पर गया वामदेव जी ने सारी बात सुनकर वेद मंत्रों के उच्चारण से चंद्रभागा का अभिशेक कर दिया तब रिशी के मंत्र के प्रभाव और एकादशी का व्रत करने से चंद्रभागा का शरीर दिव्य हो गया और वह दिव्य गती को प्राप्त हुई इसके बाद बड़ी प्रसंता के साथ वो अपनी पती के निकट गई अपनी प्रिय पत्नी को आता देख शोभन बहुत प्रसन हुआ और उसे बुलाकर उसने अपनी पाई तरफ बिठा लिया चंद्रभागा कहने लगी हे प्राणनात आप मेरे पुन्ने को ग्रहन कीजिए अपने पिता के घर जब मैं आठ वर्ष की थी तब से विधी पूर्वक एकादशी के व्रत को श्रद्धा पूर्वक करती आ रही हूँ इस पुन्ने के प्रताप से आपका यहनगर स्थिर हो जाएगा और समस्त कर्मों से युक्त होकर प्रलै आने के अंत तक यहीं रहेगा और इस प्रकार चंद्रभागा दिव्य आभूश्णों और वस्त्रों से सुसचित होकर अपने पती के साथ आनंद पूर्वक रहने लगी हे राजन यह मैंने रमा एकादशी का महात्म कहा है जो मनुष्य इस प्रत को करते हैं उनके भ्रम मित्यादी समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं कृष्णपक्ष और शुक्लपक्ष दोनों की एकादशिया समान है इनमे कोई भेदभाव नहीं है दोनों समान फल देती हैं जो मनुष्य इस महात्म को पढ़ते अत्वा सुनते हैं वे समस्त पापों से छूट कर विश्णु लोग को प्राप्त होते हैं तो ये थी रमा एकादशी की व्रत कथा आपको ये कथा कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही मेरी चैनल भक्ति ज्यान को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद